नमस्कार इस वक्त आप देख रहे हैं समाचार एक्सप्रेस और मैं हूँ आपके साथ महक शर्मा खबर है करनाल की जहां करनाल से गड़ी बीरबर मार्क पर बसे सुचारू रूप से ना चलने को लेकर लोगों में गहरा रोश है रोड पर लगभग 9 बसे का रिकॉर्ड है लेकिन उनमें से केवल 4 बसे ही रूट पर चल रही है इससे परेशान होकर छात्र एवं युवा बोलेगा मंच की टीम द्वारा एवं सभी गाओं के सदस्व द्वारा सरपंच के पास करदा पर लिखवा कर दिया गया जीम रोडवेस करनाल डीपो को ग्यापन सोपा गया जिसमें प्रदीप कला, जेपी शेकपुरा, अमित मधान, संजीव, राजीव, रविंदर डॉंगी, शेरगर टापु के युवा सैयद, छपरा के युवा, डबकोली के युवा एवं युवा बोलेगा मंच के टीम के स जल्द ही, सभी बसे समय पर चला दी जाएंगी, पूरी नो बसे चला दी जाएंगी, किसी भी प्रकार की कोई परिशानी नहीं होगी, और शेरगर टापु से जो पहले बस चलती थी, उसे दोबारा शुरू किया जाएगा, और युवा उने बोला, अगर ये बसे कुछ दि नहीं चले, इसलिए नो बसे पूरी हो, और बिलकुल ठीक हो, खस्ता हालत में ना हो, और सही समय पर आए, हम बस यही मांग करते हैं। इसलिए बस सर, राष्टी जब ट्रावर कडेक्टर का उत्ता हो, उनकी आलाद भी खेंगी है, इसलिए नो कि नो बसे पूरे रूपनी में चलू आओगे ना, वहागे नर्के नर्किया, वो पर मतलब जो इरिकार से चल रही है, तो मुशिवत नहीं आती है। जब की जो भी बसे चलती है, वो पर टाइम ली नहीं है। जो काम है, यह देख रहे हैं आप तस्वीरों में, क्या कर रहा है, तो मना नहीं होगा भुलेगा मंच के, जदस्वा के द्वारा क्या आपन सोखते गए हैं। जब की बसे चलती हैं।